जय हिंद, नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। यदि आप एक डिफेंस पेंशनर हैं और आपके भी इन चार क्वेश्चन में से कोई एक क्वेश्चन है तो इस वीडियो को आप ज़रूर देखें। चार क्वेश्चन कौन से? कि मैं एक डिफेंस पेंशनर हूँ, मेरा स्पर्श में माइग्रेशन हुआ है या नहीं, कैसे पता करूँ? पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन, मेरा E P P O number क्या है? तीसरा क्वेश्चन, मेरा स्पर्श PPO No. क्या है, कैसे पता करूँ? और फाइनली, मुझे नेक्स्ट टाइम मेरा LIFE CERTIFICATE कब जमा करना है, उसकी डेट क्या है। तो इन चारों प्रश्नों के जवाब मैं इस वीडियो में बताऊंगा। तो इसके लिए आपको स्पर्श की वेबसाइट को ओपन कर लेना है और जो अलर्ट आता है उसके ऊपर ओके पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट आपको क्या करना है, जहां तीन लाइन दिखाई दे रही है उसके ऊपर क्लिक करना है। और यदि आप लैपटॉप और कंप्यूटर में कर रहे हैं तो आप सीधा सर्विसेज के ऊपर क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद आप ट्रैक में जाएं। ट्रैक में लास्ट में ऑप्शन मिलेगा know your SPARSH PPO and identification status. इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे दो यूनिक आइडेंटिफायर सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा। आपको bank account number, army number यानी personal number, SPARSH PPO number और E-PPO No., इनमें से कोई दो जानकारी एक एक करके यहाँ पे सेलेक्ट करने करके आपको डालनी है और उसके बाद सबमिट करेंगे तो आपकी पेंशन से जुड़ी हुई पूरी जानकारियाँ दिखाई देगी। तो सबसे पहले मान लो कि आप अपना पर्सनल नंबर यहाँ पे डालते हैं। यदि आपने पर्सनल नंबर सेलेक्ट किया है तो अपना personal number IC regimental oblique GPF number में डालें और दूसरा आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं बैंक अकाउंट नंबर, क्योंकि स्पर्श PPO No. और E-PPO No. सबके पास नहीं होता है और जिनके पास यदि है इनमें से तो आप इनको सेलेक्ट करके आगे फिल कर सकते हैं। और बैंक अकाउंट नंबर और आर्मी नंबर सभी के पास में होता है। और गलती से यदि बैंक अकाउंट नंबर भी याद नहीं है तो भी आप बैंक अकाउंट नंबर को यहाँ पे सेलेक्ट कर लें। पहले अपना यहाँ पे आर्मी नंबर डालें और उसके बाद बैंक अकाउंट नंबर करेक्टली याद है तो डाल सकते हैं, नहीं तो इसमें कोई भी डिजिट डाल देना है, इसको ब्लैंक नहीं रखना है। पर्सनल नंबर यहाँ पे एंटर कर दिया और बैंक अकाउंट नंबर में कोई भी डिजिट एंटर कर दिया। उसके बाद जो कोड नंबर है कोड नंबर एंटर कर दिया और अब हम सर्च के ऊपर क्लिक करते हैं। यहाँ पे मैं आपको एक ज़रूरी बात बता देना चाहता हूँ कि स्पर्श के सिक्योरिटी फीचर्स के अनुसार आपको यूनिक आइडेंटिफायर में डबल चेक के लिए यहाँ पे दो जानकारियाँ डालनी होती है। लेकिन ऐसा देखने में आया या फिर ऐसा तोड़ निकाला गया है कि यदि केवल आपके पास में आर्मी नंबर है तो भी आप अपनी जानकारी चेक कर सकते हो। तो ये स्पर्श की वेबसाइट का एक लूप होल है जो कि अब सामने आया, इसके ऊपर जल्दी स्पर्श कार्रवाई करेगा, लेकिन एज ऑन डेट इसके ज़रिए आप ये जानकारियाँ चेक कर सकते हो। तो आपने कोड नंबर डाल के और सर्च के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देखेंगे entered IC regimental oblique GPF number is either incorrect और नॉट माइग्रेटेड इनटू स्पर्श। तो यहाँ पे आपको इसके बारे में ज़्यादा सोचना नहीं है, केवल ओके के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको नीचे देखना है, स्क्रॉल करके आपके सामने पूरी जानकारी दिखाई देगी। जो रेड कलर में अलर्ट आ रहा था उसको आप इग्नोर कर सकते हो, ओके पे क्लिक कर सकते हो। आपकी जानकारी केवल आपके पास में यदि आर्मी नंबर है या पर्सनल नंबर या रेजिमेंटल नंबर है तो भी आप स्पर्श की माइग्रेशन की डेट, स्पर्श का PPO number, E PPO number और इसी के साथ आप अपना next identification due date check कर सकते हो। तो जानकारी आपके सामने है, आप देख पा रहे हैं। यहाँ पे ये माइग्रेटेड पेंशनर नहीं है, इसलिए केवल यहाँ पे जो स्पर्श PPO No. दिखाई दे रहा है, यदि माइग्रेटेड होते तो ओरिजिनल पीपीओ यानी ई पीपीओ भी यहाँ पे दिखाई देता। नाम, उसी के साथ Aadhaar number, PAN number, mobile number, bank account number, identification due date, और ये माइग्रेटेड नहीं है, डायरेक्ट पेंशनर है तो यहाँ पे माइग्रेशन डेट ब्लैंक आ रहा है। लेकिन आप यदि माइग्रेटेड पेंशनर है तो आपकी यहाँ पे डेट भी दिखाई देगी। तो इस तरीके से आप अपने माइग्रेशन के स्टेटस, E PPO number, स्पर्श का PPO No. और next identification due date check कर सकते हो। तो ये जानकारी लेके मैं इसलिए आया क्योंकि हर एक पेंशनर ये पूछ रहा था कि मेरे पास केवल मेरा आर्मी नंबर है या फिर बैंक अकाउंट नंबर है या फिर कोई ऐसे सर्विस पेंशनर थे उनकी डेथ हो चुकी है, उनके परिवार वालों के पास केवल उनके आर्मी नंबर है, जो चेक नहीं कर पा रहे थे वो इस तरीके से चेक कर सकते हैं। और जल्दी चेक कर लें क्योंकि इस लूप होल के बारे में स्पर्श को पता चल चुका है और जल्द ही स्पर्श इसके ऊपर कार्रवाई करेगा। उसके बाद आप यदि यहाँ पे Bank account number select करते हुए कोई भी डिजिट एंटर करेंगे तो हो सकता है कि स्पर्श एरर दिखा दे और आपकी जानकारी को सर्च ना करें, लेकिन आज की तारीख में ये ऑप्शन खुला हुआ है, आप चेक कर सकते हो केवल अपना आर्मी नंबर डालते हुए या फिर कोई भी चारों में से एक जानकारी डालते हुए। आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। और चैनल पर आप नए हो या फिर इस वीडियो में आप पहली बार विजिट कर रहे हो, आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रख लें ताकि आगे आने वाले वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। जय हिंद साथियों।
For more updates, subscribe to our channel and enjoy watching the videos.